जय हिंद फ्रेंड्स। सो हम लोग आज देखने वाले हैं जितने भी हमारे यूपी के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है, यानी कि जो है टोटल 75 डिस्ट्रिक्ट हैं, यानी 75 ज़िले हैं। तो आज जो है हम लोग इनको देखने वाले हैं, ठीक है। अभी आप लोगों को हम एक Trick बता रहे हैं, इसके माध्यम से आज जो आप जो है देखते होंगे कि जितना भी ये हमारा पूरा इंडिया जो है, ठीक है, इस पूरे इंडिया में आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो ज़िलों की संख्या है किसी स्टेट में तो है यूपी में। आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा ज़िले हैं और कितने हैं तो 75 हैं, यानी जो है 75 ज़िले हैं। इन 75 ज़िलों के यदि आपको नाम जो है, जैसे आप सुनते हैं इनके नाम, कभी औरैया हो गया, आजमगढ़ हो गया, जौनपुर हो गया, ठीक है, आप जो है किसी का भी नाम सुनते हैं, ठीक है, ये जितने भी आपके 75 ज़िले हैं इनके नाम जब आप सुनते हैं तो आपको समझ नहीं आता है कि आखिर जो है कौन सा कहाँ का है। तो आज जो है हम इनको कुछ ही समय में और एक Trick के माध्यम से हम लोग याद कर लेंगे इनके जितने भी नाम हैं, तो आपको हम बता देंगे इनका याद करने का तरीका। और आप जो है डेफिनेटली आप देखेंगे कि आपके जितने भी ये स्टेट हैं, 75 स्टेट हैं, इनके नाम आपको याद हो जाएंगे। जी हाँ, आपको जो है हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। बस आपको जो है जैसे Trick हमने बनाया है, बस इसके आधार पे जो है ये ना तो ये कहीं से जो है आप हमको मिली है Trick, बस हमने जो है जिस तरह से याद किया था बस वही तरीका आप लोगों को बता रहे हैं कि इस तरीके से जो है आपको काफ़ी आसानी से याद हो सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको शुरू करते हैं और देखते हैं कि जो है कितने आखिर कैसे जो है 75 जो डिस्ट्रिक्ट है इनको हम कैसे याद करेंगे। तो सबसे पहले आपको ए बी सी डी आती होगी। जी हाँ, आपको ए बी सी डी आती होगी। आपने इसमें देखा है कि आप कभी भी जो है इसमें जब आप छोटे थे तभी से जो है आपको पता है। तो यहाँ से आपको ये पता है कि वन बाई वन यानी ए के बाद बी ही आता है, तो ये आपको पता है। बस इसको जो है आपको एक साथ लेके जाना है और जहाँ पे जिसको जो है हम लोग मतलब नहीं ऐड करेंगे उसको जो है आपको नहीं ऐड करना है। तो आइए जो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ए से, ठीक है। ए का मतलब है कि यहाँ ए से हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से नाम आते हैं जो उत्तर प्रदेश के ज़िलों में इनके नाम हैं। तो ए से जो है कितने आते हैं, तो ए से आप देखेंगे यहाँ पे हमने एट लिखा, आठ लिखा है, यानी आठ से मतलब है कि यहाँ पे आठ ऐसे ज़िले हैं जिनका नाम ए से आएगा, ठीक है। लगभग जो है इसी तरह से आपको नाम मिलेंगे। जैसे आप अभी जो है हम यहाँ पे शुरू करते हैं, अब एक एक का हम लिखते चलते हैं, ठीक है। आप लोगों के सामने एक एक का नाम हम लिखते चलेंगे। तो सबसे पहला जो आपका आता है आगरा, ठीक, यहाँ से आप देखते चलेंगे, यहाँ पे आपका पहला रहेगा आगरा, ठीक, और दूसरे नंबर पे आपका रहेगा अलीगढ़, ठीक, ये रहा आपका अलीगढ़। तीसरे नंबर पे आप देखेंगे यहाँ इलाहाबाद है, ये ए से नहीं आता लेकिन हमने इसी में ऐड इसलिए किया क्योंकि एक के लिए जो है वहाँ पे नहीं लेके जाएंगे। तो यहाँ पे आपका ये मिलेगा इलाहाबाद। ये आपका अभी जो है प्रयागराज हो चुका, लेकिन आप इस तरह से याद कर सकते हैं इसमें इलाहाबाद। इसके बाद आपका जो चौथे नंबर पे आता है ये है आपका अंबेडकर नगर, ठीक, ये आपका रहा अंबेडकर नगर। और फिफ्थ नंबर पे जो पाँचवें नंबर पे है ये है आपका अमेठी, ठीक। अमेठी के बाद आपका जो छठे नंबर पे आता है इसका नाम है औरैया, अमेठी, अमरोहा, ठीक है, इसे अमरोहा लिखेंगे, औरैया भी है इसके बाद, ये है आपका अमरोहा। और जो आपका सातवें नंबर पे आता है वो है औरैया। और आठवें नंबर पे आपका अपना आजमगढ़, ठीक है। तो ये रहे आपके ए से आने वाले आठ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनका नाम ए से आएगा। इलाहाबाद ये जो है प्रयागराज भी हो चुका, लेकिन इस तरह से आप जो है इसे में मिला के इसको याद करेंगे तो ए रहा आपका ए से मिलने वाला। ऐसे ही आप याद करेंगे तो काफ़ी आसानी से याद हो जाएगा। सेकंड नंबर पे आते हैं जो हमारा आता है वी से, ठीक है। बी से आने वाले कितने हैं, तो वी से आने वाले आपके ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट हैं, यानी बारह ज़िले हैं। तो इनका नाम अब हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला जो आपका है बागपत, ठीक है, एक एक को हम लोग देखते चलेंगे। ये आपका है बागपत। इसके बाद जो आपका दूसरा आता है, ठीक, पहला बागपत और दूसरा आपका आता है बहराइच, तीसरा बलिया, चौथे नंबर पे आपका आएगा बलरामपुर, पाँचवें नंबर पे आपका आएगा बांदा, छठे नंबर पे आपका आएगा बाराबंकी, सातवें नंबर पे आपका आएगा बरेली, आठवें नंबर पे आपका आएगा बस्ती और नौवें नंबर पे आपका आएगा भदोही। ये देखिए वी एस ही जोड़ेंगे ना उसमें, तो इसलिए भदोही। और इसके बाद दसवें नंबर पे आपका आएगा, दसवें नंबर पे बिजनौर, और फिर आपका ग्यारहवें नंबर पे जो आएगा उसका नाम है बदायूं, और बारहवें नंबर पे आपका आएगा बुलंदशहर। तो ये आपके रहे वी से आने वाले। जी हाँ, वी से आने वाले ये जो है आपके जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, ये यहाँ पे आठ हमने देखा, यहाँ पे बारह। अभी हम लोग देख लेते हैं सी से जो है केवल दो हमने लिखा है। जी हाँ, सी से केवल दो रहेंगे। और पहला जो आपका है चंदौली, और जो दूसरा है चित्रकूट, ठीक, चंदौली और चित्रकूट ये जो है आपके दो डिस्ट्रिक्ट हैं जिनका नाम जो है केवल दो हमने यहाँ पे रखा है, ये दो ही हैं मतलब कि इसलिए जो है याद करने के लिए बस इस तरह से हम आप लोगों के सामने। ए रहा आपका डी से केवल एक है, ठीक है, इसका नाम है देवरिया, ये केवल एक रहेगा। इसके बाद आप देखेंगे तो ई से भी दो ही केवल हैं, केवल दो हैं ई से, एटा और इटावा। इसके बाद आपका एफ से आएगा, ठीक, एफ से हम लोग देखेंगे कितने यहाँ पे हमने लिखा है, यहाँ पे हमने लिखा है चार। तो पहला जो आपका रहेगा फैजाबाद, इसके बाद सेकंड आपका रहेगा फर्रुखाबाद, और फिर थर्ड नंबर पे आपका रहेगा फतेहपुर, और फोर्थ जो आपका है एफ से लास्ट है, इसका नाम है फिरोजाबाद, फिरोजाबाद। अभी हम देखते हैं कैमरा चालू, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, दिख रहा है सब प्रॉपर, देख लेते हैं कि कहीं जो है छूट तो नहीं रहा, सब ठीक है इसमें। अभी ये आपका हमारा कहाँ तक हो चुका है, एफ तक हो चुका है। एफ के बाद अब हम आ जाते हैं जी पर। जी पे हमने जो है कितना लिखा है, तो जी के नीचे हमने लिखा है यहाँ पे फाइव, यानी कि फाइव डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे है जी से। तो जी का हम देख लेते हैं, ठीक, जी में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, तो फाइव हैं। और पहला जो आपका आता है गौतम बुद्ध नगर, गौतम बुद्ध नगर। इसके बाद दूसरा आपका गाजियाबाद, और इसके बाद थर्ड नंबर पे जो आपका आता है गाजीपुर, और फिर आपका फोर्थ नंबर पे आता है गोंडा, और फिर फाइव नंबर पे आपका आता है गोरखपुर। ये आपके फाइव डिस्ट्रिक्ट कहाँ के हैं, तो ए जे से आने वाले हैं। इसके बाद एच से, ठीक है, अभी हम इसको थोड़ा आ, मतलब कि एक बार मिटाना पड़ेगा इनको। ये जितने भी इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, काफ़ी ठीक दिख रहा है यहाँ पे, तो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इसके बाद जो है हम लोग आगे इनको हटाने के बाद फिर जी तक हो चुका है, एच से हम लोग देखते हैं, ठीक। तो आप लोग जो है इन इसका स्क्रीनशॉट ले सकते थे, वो जो है हमने आप लोगों को इसके लिए टाइम दिया था। बाकी अभी हम एच से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इनको। सो अब हम लोग एच से देखेंगे और एच से जो है कितने आएंगे, तो एच से हमने चार लिखा है, तो एच से जो है हम आपको चार दिखाने वाले हैं, ठीक। अभी देखिए एच से देखते हैं, तो एच से पहला आपका रहेगा हमीरपुर, सेकंड आपका रहेगा हापुड़ और थर्ड आपका रहेगा हरदोई और फोर्थ आपका है हाथरस। ये आपके फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये जो है आपके एच से। इसके बाद एच के बाद हमने जे के पास भी लिखा है। एच के बाद आप देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे जो आई रहता है, आई के बारे में हमने आई से कुछ भी नहीं लिखा है, यहाँ पे हमने जे लिखा है, तो यहाँ जो है आप आई नहीं लिखेंगे। तो जे, जे में जो है कौन कौन सा है, तो यहाँ भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। जे से क्या क्या रहेगा, तो पहला आपका रहेगा जलौना, जी हाँ, ये भी एक डिस्ट्रिक्ट ही है, जौनपुर, और फिर थर्ड नंबर पे आपका झांसी, और झांसी के बाद जो है आपका आएगा ज्योतिबा फूले नगर, ज्योतिबा फूले नगर, ये आपका जे से आएगा ही, तो ये चार आपके हो गए यहाँ। और जे के बाद आ जाएंगे हम लोग के पर, ठीक है। जे के बाद हम लोग देखेंगे के से शुरू करेंगे, और के से कितने डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे रहेंगे, तो के से आपके सिक्स डिस्ट्रिक्ट हैं, यानी छः जिलों को हमको देखना है। तो पहला जो आपका रहेगा यहाँ पे कन्नौज, कन्नौज, कानपुर, फिर कानपुर नगर, फिर इसके बाद कांशी रामनगर, इसके बाद आपका रहेगा कौशाम्बी, और फिर जो छठे नंबर पे है वो है कुशीनगर। तो हमने के तक देखा। अब इसके बाद यल, यल में जो है कितने हैं, तो केवल जो है आपके तीन डिस्ट्रिक्ट हैं, जिसमें जो है कौन कौन सा है, तो पहला है आपका लखीमपुर और दूसरा है ललितपुर, फिर आपका जो थर्ड नंबर पे रहेगा ये रहेगा लखनऊ, जो आपकी कैपिटल भी है। इसके बाद यम से आ जाते हैं और यम को देखेंगे तो यम में जो है कितने हैं टोटल, जो है नाइन डिस्ट्रिक्ट हैं, यानी नौ राज्य डिस्ट्रिक्ट मतलब जिला, नौ जिलों को देखना है। तो इनको देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है, बार बार इनको हटाएंगे नहीं, बस यहीं पे हम लोग देख लेते हैं नौ को। तो यहाँ पहला रहेगा आपका महाराजगंज, इसके बाद महोबा, मैनपुरी, फिर आपका मथुरा, फिर आपका मऊ, मेरठ, मिर्ज़ापुर, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर। ये आपके जो नौ ज़िले हैं यहाँ पे हमने यम से देखा। इसके बाद जो हम देखने वाले हैं यम के बाद, जी हाँ यम से ही है ना। इसके बाद हम लोग देखेंगे पी से केवल दो हैं, यहाँ यहीं पर हम लिख देते हैं इनको। एक है आपका पीलीभीत और एक है आपका प्रतापगढ़। इसके बाद आर से भी दो हैं तो यहीं लिख देते हैं, एक है आपका रायबरेली और एक है रामपुर, ये दो यहीं से लिख देते हैं। इसके बाद यस में जो है फिर से नाइन है तो इनको देख लेते हैं, ठीक है। यस में जो है कितने हैं तो नाइन डिस्ट्रिक्ट हैं, नौ राज्य हैं, इन बार बार राज्य का नाम आ रहा है, डिस्ट्रिक्ट मतलब ज़िला है, ठीक। तो यहाँ पे जो है अब इनको हम देख लेते हैं। पहला है आपका सहारनपुर, और सहारनपुर के बाद संभल, संभल, ठीक। इसके बाद संत कबीर नगर, इसके बाद शाहजहाँपुर, शाहजहाँपुर, इसके बाद आपका श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, सीतापुर। अभी एक दो तीन चार पाँच छः और सात हुए हैं। फिर इसके बाद आपका आएगा सीतापुर, शाहजहाँपुर, सिद्धार्थनगर, ठीक। फिर एक आपका आएगा सुल्तानपुर, ठीक, सुल्तानपुर। और दो आपके जो बचते हैं उन्नाव और वाराणसी। फिर ये आपका है उन्नाव, ठीक है, यू से रहेगा आपका उन्नाव और ये आपका रहेगा वाराणसी, ठीक। तो ये आपके रहे कितने, ये जो आपके पूरे टोटल डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है, तो 75 डिस्ट्रिक्ट हैं। एक बार हम लोग काउंट कर लेते हैं, ठीक। अच्छा ठीक, यहाँ पे एक कम है, इसको बता देते हैं आपको, सोनभद्र, सोनभद्र, ठीक। तो आपके जो है ये रहे आपके टोटल 75 डिस्ट्रिक्ट, यानी जो 75 ज़िले आपके हैं। बस इसी Trick पे आपको याद रखना है, ठीक है, इसी से जो है आप लोग इसको याद कर सकते हैं, तभी जो है आपको याद रहेगा।